तो जेईई मेंस का एग्जाम का पेपर अभी हो रहा है और जेईई मेंस का एग्जाम का लेवल जो है कैसा है आप सभी को इसके बारे में पता चलेगा। और ये भी बताने वाला हूं कि नीट का जो पेपर है उस पेपर का लेवल कैसा हो सकता है, क्या जेईई मेंस का जिस तरीके से पेपर आ रहा है क्या वही लेवल नीट में होगा या कुछ अलग लेवल रहेगा। तो इसके बारे में आप सभी को आज इंपॉर्टेंट बातें बताने वाला हूं, तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बातें आप सभी को बता दूं कि फ्रेंड आप सभी जेईई मेंस का पेपर का लेवल और नीट का पेपर का लेवल कंपेयर ना करें कि जेईई मेंस का जो पेपर का लेवल है वही लेवल नीट में आएगा। अगर इस तरीके से कंपेयर करते हैं तो फिर आप फ्रस्ट्रेट हो जाओगे। मैं आप सभी को कुछ इंपॉर्टेंट बातें बताने वाला हूं, तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड आप सभी को बता दूं कि जेईई मेंस में जो फिजिक्स का लेवल है उसका लेवल थोड़ा टफ है, केमिस्ट्री इजी है और मैथमेटिक्स MODERATE है। तो जेईई मेंस का जो पेपर हो रहा है अलग अलग शिफ्ट में हो रहा है, तो किसी शिफ्ट में फिजिक्स टफ है तो किसी शिफ्ट में ये MODERATE है, किसी शिफ्ट में मैथमेटिक्स का लेवल थोड़ा टफ है और किसी शिफ्ट में फिजिकल केमिस्ट्री टफ है। तो मैं आप सभी को बता दूं कि जेईई मेंस पेपर से आप सभी को कंपेयर नहीं करना है नीट के लिए। अब यहां देखें, बहुत सारे स्टूडेंट्स को डाउट है कि जेईई मेंस में सॉलिड स्टेट, Chemical Kinetics और सॉल्यूशन में, सॉल्यूशन चैप्टर से कुछ शिफ्ट में, शिफ्ट फर्स्ट में क्वेश्चंस नहीं आए हैं। तो मैं आप सभी को बता दूं फ्रेंड कि जेईई मेंस में टोटल 20 प्लस 5, 25 क्वेश्चंस आते हैं। अब मुझे आप सभी बताएं 25 क्वेश्चंस कौन-कौन चैप्टर से पूछा जाए। तो यही कारण है बहुत सारे चैप्टर्स हैं और क्वेश्चंस आपको लिमिटेड पूछना है, तो इसीलिए कुछ चैप्टर से क्वेश्चंस नहीं पूछे जा रहे हैं और किसी चैप्टर से किसी शिफ्ट में क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। लेकिन नीट में आप सभी को बता दूं 45 क्वेश्चंस आते हैं, तो, अ, एनटीए सभी चैप्टर्स को कवर करेगा। आप सभी को सभी चैप्टर्स अच्छे से करके जाना है। अब बात करते हैं नीट के लिए। तो सबसे पहले नीट में आप सभी को बायोलॉजी में बात करते हैं। तो फ्रेंड बायोलॉजी के लिए आप सिर्फ और सिर्फ इस टाइम में एनसीईआरटी को फॉलो करें, क्योंकि पिछले साल 2019 में 90 क्वेश्चंस में 85 प्लस क्वेश्चंस एनसीईआरटी बुक से थे, 85 प्लस क्वेश्चंस। तो आपको एनसीईआरटी फॉलो करना है, कोई कुछ भी बोले आपको एनसीईआरटी ही फॉलो करना है बायो में। इस टाइम पे वही एनसीईआरटी आपका साथ देगा। अब केमिस्ट्री में आप सभी को बता दूं फ्रेंड, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो chemistry in everyday life, chemistry everyday life जो लास्ट चैप्टर है वो नहीं पढ़ते हैं। तो Chemistry in Everyday Life आप सभी को पढ़ना है। अगर जिन स्टूडेंट्स अभी तक नहीं पढ़े हैं तो मैंने उसका लिंक दो, अ, पेज का मैंने, अ, शॉर्ट, अ, कुछ, अ, क्विक रिवीजन नोट्स मैंने दे रखा है आप सभी के लिए, तो डिस्क्रिप्शन से आप डाउनलोड कर लें। बस दो पेज आप पढ़ लें, उसमें से एक क्वेश्चन 100% आ जाएगा, ये समझ लें आप, ठीक है। उस उतना भी पढ़ लेंगे तो काम हो जाएगा आपका।
तो मैं आप सभी को बता दूं फ्रेंड, केमिस्ट्री में ऑर्गेनिक आप स्ट्रॉन्ग कर लें, ऑर्गेनिक में सभी रिएक्शन कर लें, क्योंकि रिएक्शन से ही क्वेश्चंस आते हैं और रिएक्शंस आपका स्ट्रांग होना चाहिए। फिजिकल केमिस्ट्री से तो आप क्वेश्चंस प्रैक्टिस करें, आपका क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे तो भी कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। और, और इनऑर्गेनिक का बात करते हैं फ्रेंड, तो कोई अगर आपके पास नोट्स हैं तो इनऑर्गेनिक रिवीजन करें, अदरवाइज आप अगर अभी तक आपने इस पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया है तो इनऑर्गेनिक में प्रीवियस ईयर बुक का सभी क्वेश्चंस कर जाएं, ठीक है। मैं उन स्टूडेंट्स के लिए बता रहा हूं जो इनऑर्गेनिक पे अभी तक ध्यान नहीं दिए हैं, तो सिर्फ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को याद कर लें आप सभी। अब बात करते हैं फ्रेंड फिजिक्स में, तो फिजिक्स में इस टाइम पे जितना ज्यादा क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे उतना ही काम आएगा। आपको क्या करें, फॉर्मूला आप पहले देखें, फॉर्मूला एक बार देख लें, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लें। टेलीग्राम पे मैंने एक इलेवन ट्वेल्थ का क्विक रिवीजन फॉर्मूला डाल दिया है, वहां से आप उसको टेलीग्राम स्मार्ट नौकरी सर्च करें, स्मार्ट नौकरी, S M A R T Naukri, N A U K R I. वहां पे मैंने बहुत सारे चैप्टर्स ऑलरेडी डाल रखा है, बीस बाईस चैप्टर्स पहले से डाल रखा है, थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल कर देख लेंगे। और ये भी मैंने फॉर्मूला डाल रखा है, फॉर्मूला क्विक रिवीजन, या आपके पास नोट्स है फॉर्मूला का, उसमें क्विक रिवीजन करें और प्रीवियस ईयर का वो लगाना चालू करें, प्रीवियस ईयर बुक लगाना, लगाना चालू करें। बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे बोल रहे हैं कि टेस्ट अभ्यास जो है उससे जेईई मेंस से क्वेश्चन पूछा गया है। तो फ्रेंड मैं बताऊंगा, अगर अभ्यास जो टेस्ट है आप करते आ रहे हैं, गवर्नमेंट ने जारी, जारी किया है तब तो ठीक है, अगर अभी तक आपने नहीं किया है तो उस पर आप सभी को ध्यान नहीं देना है, आप सभी अपना प्रीवियस ईयर बुक को करें। बायो में भी प्रीवियस ईयर करना आपको, फिजिक्स में भी, केमिस्ट्री में भी, तीनों में फिजिक्स ईयर प्रीवियस ईयर पर फोकस करें। और मैंने जो जिस तरीके से आप सभी को बताया बस वही करना है। आप सभी को मैं बता दूं, फिजिक्स में, बायो में, केमिस्ट्री में और फिजिक्स में अगर लेवल थोड़ा टफ आएगा, MODERATE, तो फिजिक्स का रहेगा, क्योंकि बायो का तो कभी आज तक तीन चार साल से मैंने देख रखा है कभी टफ नहीं आया, बहुत आसान क्वेश्चन बायो में आता है। केमिस्ट्री में भी मैंने देखा है कि आसान क्वेश्चंस हर एक साल आया है। फिजिक्स का लेवल थोड़ा टफ रहेगा, टफ नहीं बोल सकते, MODERATE रहेगा। तो प्रीवियस ईयर आप मेहनत करें, प्रीवियस ईयर पर फोकस करें, आपका प्रीवियस ईयर ही साथ देगा। बस मुझे आप सभी को यह बताना था। तो फ्रेंड कोई भी डाउट हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching video.